Hello everyone, good morning all of you. Welcome you all student in our Ascent online class. आज की हमारी क्लास है class 4th के लिए। आप आज का हमारा सब्जेक्ट है हिंदी। तो बच्चों, हमने पिछली क्लास में हिंदी सेकंड पढ़ी थी, हिंदी व्याकरण के बारे में 5 पार्ट हमने कर लिए हैं। नोटबुक भी काफ़ी बच्चों ने चेक करवा ली हैं। तो अब हम हिंदी फर्स्ट पढ़ेंगे। हिंदी फर्स्ट की बुक का नाम है आपकी नंदिनी हिंदी पाठ्य पुस्तक। तो हमने उसमें 5 पार्ट पूरे कर लिए हैं हिंदी व्याकरण में। तो अब हम आज से हिंदी फर्स्ट पढ़ेंगे। तो बच्चों, आप अपनी हिंदी फर्स्ट नंदिनी हिंदी पाठ्य पुस्तक का पहला पार्ट निकालो और मेरे साथ साथ पढ़ने की पूरी पूरी कोशिश करो। पहला पार्ट है आपका तिरंगा। तिरंगा हमारा क्या है? राष्ट्रीय ध्वज। तिरंगा है जो एक कविता है और इसकी कवि हैं श्यामलाल गुप्त पार्षद जी। बहुत ही अच्छी कविता है। जब मैं छोटी थी, जब मैं पढ़ती थी, तब ये मेरी फिफ्थ क्लास में ये मेरे कविता आई थी। लेकिन अभी कोर्स बहुत ही अच्छा हो गया है। अभी फर्स्ट, अभी इसमें फोर्थ क्लास में आ गई हैं। तो बच्चों, आप है जो इसको ध्यान लगा के और एकदम इसका सही उच्चारण करके इसको पढ़ना, मेरे साथ साथ सुर से सुर मिलाओ, ठीक है बच्चों। विजयी विश्व तिरंगा प्यारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा, वीरों को हर्षाने वाला, प्रेम सुधा बरसाने वाला, मातृभूमि का तन मन सारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। इसमें कवि इस कविता के माध्यम से क्या बता रहा है कि हमारा जो तिरंगा झंडा है वह विजयी विश्व तिरंगा है, वह हमेशा ऊंचा रहे हमारा झंडा, और जो हमारे वीर हैं उनको भी हर्षाने वाला है, और प्रेम सुधा बरसाने वाला, प्रेम यानी स्नेह और सुधा यानी अमृत, तो यह है जो सुधा और अमृत है जो बरसाने वाला है। मातृभूमि का तन मन सारा, यह हमारी जो मातृभूमि है, हमारी भारत माता है, हमारी धरती माँ है, उनका तन और मन ये जो है सारा यही है। कौन? हमारा तिरंगा झंडा, और झंडा ऊंचा रहे हमारा। तो कवि इस कविता के माध्यम से हमको यही बताना चाहता है कि हमारा जो तिरंगा झंडा है वो हमेशा ही ऊंचा रहे, वीरों को हर्षाता रहे और अमृत बरसाता रहे और मातृभूमि की रक्षा करता रहे। फिर आपके आगे हैं, आओ प्यारे वीरों आओ, देश धर्म पर बलि बलि जाओ, एक साथ सब मिलकर गाओ, प्यारा भारत देश हमारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा।
इसमें कवि कह रहा है कि वीरों को आह्वान कर रहा है, वीरों को बुला रहा है कि आओ वीरों, प्यारे वीरों, हमारे देश के जितने भी साहसी वीर हैं वो सब आओ और देश धर्म पर बलि बलि जाओ। हमारा जो राष्ट्रवाद है, हमारा जो भारत देश है, उस पर अपना जीवन है जो न्यौछावर कर दो, बलि बलि जाओ, यानी अपना प्राण है जो इसके झंडे के ऊपर त्याग दो, अपने देश के ऊपर त्याग दो। एक साथ सब मिलकर गाओ, प्यारा भारत देश हमारा। कवि कहता है कि हम सब एक साथ मिलकर हमको यह गाना है कि हमारा जो भारत देश है वह सबसे प्यारा है और झंडा है जो हमारा सबसे ऊंचा है। फिर आगे है, इस झंडे के नीचे निर्भय रहे सुरक्षित यह दृढ़ निश्चय, कांपे शत्रु देख कर मन में मिट जाए भय संकट सारा, झंडा ऊंचा रहे हमारा। इसमें कवि यह कहना चाहता है कि ये जो हमारा तिरंगा झंडा है, इसके नीचे जब हम खड़े होते हैं तो निर्भय हो जाते हैं, यानी भय से मुक्त, किसी भी तरीके का कोई हमको डर नहीं लगता। रहे सुरक्षित यह दृढ़ निश्चय, और यह दृढ़ निश्चय कर लेते हैं कि यह झंडा है जो हमारा सुरक्षित रहेगा और हम सब है जो सुरक्षित रहेंगे और भय से मुक्त रहेंगे। कहाँ पे शत्रु देख कर मन में, जब भी शत्रु इस झंडे की तरफ देखते हैं तो वह खुद है जो कांप जाते हैं, उनका है, उनको डर लगता है और मिट जाए भय संकट सा, और हमारा है जो सारा ही भय, जितना भी संकट, जितनी भी कसौटी, वो सब है जो हमारे मिट जाते हैं। और इसलिए झंडा ऊंचा रहे हमारा, तो हमारा झंडा है जो हमेशा ही ऊंचा रहे। बहुत ही अच्छी कविता है, श्यामलाल गुप्त पार्षद जी ने बहुत ही अच्छी कविता लिखी है, तिरंगा, तिरंगे के बारे में बताया है। और यह पाठ है जो हमारा पूरा हो चुका है। और आपका होमवर्क आज का है शब्दार्थ, विजयी जीतने वाला, सुधा अमृत, निर्भय निडर, शत्रु दुश्मन, तिरंगा भारत का राष्ट्रीय झंडा, प्यारा प्रिय, प्रेम प्रीति स्नेह, दृढ़ मजबूत, संकट विपत्ति, हर्षाने वाला प्रसन्न करने वाला, मातृभूमि जन्मभूमि, निश्चय इरादा, सुरक्षित भली भांति रक्षित, बलि बलि जाओ यानी बलिदान करो। तो ये शब्दार्थ हैं जो आपको अपनी कॉपी में करने ही हैं और ये मौखिक हैं तो आपको सिर्फ मौखिक ही जवाब देना है, इसका आपको नोटबुक में नहीं करना। पढ़ो और बोलो, जितना पढ़ोगे उतना समझोगे, उतना ही आपको अपनी बुक पढ़ने में बहुत ही अच्छा प्रयास रहेगा। पढ़ो और बोलो। विश्व, वीरों, हरसाने, धर्म, निर्भय, प्रेम सुधा, दृढ़ निश्चय, शत्रु भय। नीचे दिए गए प्रश्नों के मौखिक उत्तर दिए, इसको आपको भी, इसको भी नहीं करना है। इस कविता के कवि का नाम बताइए। इस कविता के कवि का नाम है श्यामलाल गुप्त पार्षद जी। बहुत ही अच्छी कविता है।
इस कविता में कवि ने देश धर्म पर न्यौछावर होने के लिए किन का आह्वान किया है? किसको किसको कहा है कि देश धर्म पर न्यौछावर हो जाओ? वीरों को आओ, वीरों आओ, मेरे प्यारे वीरों, देश धर्म पर बलि बलि जाओ। तो किसको कहा है? वीरों को। कवि सबको एक साथ मिलकर क्या गाने के लिए कह रहा है? कवि सबको एक साथ मिलकर यही गाने के लिए कह रहा है कि प्यारा भारत देश हमारा, झंडा ऊँचा रहे हमारा। तो यह गाने के लिए कवि सबको एक साथ मिलकर के बोल रहा है। तो आपको ये भी आपको नहीं करना है, ठीक है। अब आपको जो करना है वो ये है लिखित। तीसरा, सही उत्तर पर सही का निशान लगाओ। विजयी विश्व क्या है? तिरंगा। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। झंडे के नीचे खड़ा होना चाहिए निर्भय होकर, तो इसमें भी फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है। फिर फोर, सुमेलित कीजिए। राष्ट्र धर्म को किससे मिलाना है? राष्ट्रवाद से। सुरक्षित को किससे मिलाना है? अच्छी तरह रक्षित। शत्रु को दुश्मन से, मातृभूमि को स्वदेश से। इस तरीके से आपको मिलान करना है। फिर आपको पांचवा, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तिरंगे को लेकर कवि के मन में क्या इच्छाएं हैं? तिरंगे को लेकर कवि के मन में बहुत सारी इच्छाएं हैं कि हम, हमारा जो झंडा है वह विश्व विजयी बने, हमारा झंडा हमेशा ऊंचा रहे। तो कवि के मन में ये इच्छाएं हो रही है कि इसका मान सम्मान कभी कम नहीं हो और हम सब मिलकर के इसे विजयी विश्व तिरंगा बनाएं। फिर कवि को तिरंगा के नीचे कैसा अनुभव हो रहा है? कवि को तिरंगा के नीचे निर्भय और सुरक्षित, बिना भय के ऐसा अनुभव हो रहा है। इस कविता का भावार्थ क्या है? इस कविता का भावार्थ यही है कि हमारा राष्ट्रीय झंडा है सदैव ऊंचा रहे, इसकी आन बान शान हम अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए सदा तैयार रहें। इसे प्रेम रूपी अमृत वर्षा करने वाला बताया गया है। इसके नीचे सारे भय और संकट दूर हो जाते हैं तथा वीरों से अद्भुत जोश का संचार होता है। ठीक है, तो आज आपको क्वेश्चन नंबर तीन, चार और पाँच, पाँच के क, ख और ग ये सब करने हैं। ठीक है, छठा और बाद में भाषा और व्याकरण, ये पीछे वाले सारे अपन अगली क्लास में करेंगे। ठीक है बच्चों, thank you. अगर आपको फर्स्ट, अगर आपके पास हिंदी की फर्स्ट कॉपी नोटबुक डाली हुई है तो बहुत ही अच्छी बात है, आप अलग कॉपी में करो। अगर नहीं डाली हुई है, अवेलेबल नहीं है, तो आप हिंदी व्याकरण की कॉपी में कर सकते हो। लेकिन अगर डाली हुई है तो फिर आप हिंदी फर्स्ट की अलग कॉपी में पाठ का नाम लिख के और अच्छे ढंग से ये पूरा काम करोगे, तीसरा, चौथा और पांचवा। ठीक है बच्चों, और शब्दार्थ। Thank you.